जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार The logical science में। मैं हूं Alok Singh Aatish और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं group D science mix numerical के पाँचवें क्लास की। जी हाँ दोस्तों, इससे पीछे के वीडियो सेशन में हम लोगों ने group D science mix numerical का चौथा क्लास देखा था, जहां पे हम लोगों ने फिजिक्स और केमिस्ट्री से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व करा था। दोस्तों आज के इस वीडियो सेशन में भी हम लोग फिजिक्स और केमिस्ट्री से संबंधित ही कुछ महत्वपूर्ण न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जो आपके एग्जाम के लिए अत्यंत ही उपयोगी है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि आज के इस सेशन का जो भी क्वेश्चन है उसका PDF आपको कहाँ मिलेगा, ये हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहाँ से जाकर के ले सकते हैं। साथ ही अगर आप में से कोई मित्र बचे हुए समय में Science को कंप्लीट रिवाइज करना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ इस अर्जुना बायो बैच में और लक्ष्य फिजिक्स केमिस्ट्री बैच में। दोस्तों इस बैच से संबंधित किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। बहरहाल आइए अपने सेशन की शुरुआत करते हैं और चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो पहला क्वेश्चन है आज के इस सेशन का, क्वेश्चन नंबर वन, क्या पूछा जा रहा है आपसे? आपसे पूछा जा रहा है कि कोई बल दो किलोग्राम की एक वस्तु को 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण प्रदान करता है, वही बल 10 किलोग्राम की वस्तु को कितना त्वरण प्रदान करेगा? जबकि ऑप्शन दिया हुआ है 0.1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, दूसरा ऑप्शन है 0.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तीसरा ऑप्शन है 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर और चौथा ऑप्शन है 1.0 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। क्या होगा इसका आंसर? आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि कोई बल है जो दो केजी के वस्तु में 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करता है, तो आपसे ये क्वेश्चन करा जा रहा है कि वही बल जब वस्तु का द्रव्यमान 10 किलोग्राम होगा तो उसमें कितना त्वरण उत्पन्न करेगा। मेरे मित्र आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी अगर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम इस चीज़ को समझना चाहें तो मान लेते हैं कि ये हमारा कोई वस्तु है जिसका द्रव्यमान कितना है, दो केजी है, और इस पे कोई एफ बल कार्य कर रहा है जो इस वस्तु में कितना मीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न कर दे रहा है, तो गुरुजी 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न कर दे रहा है। हमसे क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अगर यही बल, यही बल किसी 10 केजी के ऑब्जेक्ट पे लगे तब 10 केजी का जो ऑब्जेक्ट होगा उसका त्वरण क्या होगा। बहुत सारे मित्र सोच रहे होंगे कि सर ये बनेगा कैसे, आसानी से बन जाएगा। भाई मेरे, आपको सबसे पहले यहाँ पे क्या निकालना होगा, तो सबसे पहले आपको ये निकालना होगा कि यहाँ पे जो बल दो केजी के वस्तु पे लग रहा है जिसके वजह से 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न हो रहा है, उस बल का मैग्नीट्यूड कितना है, उस बल का परिमाण कितना है। आप सभी कहेंगे सर ये तो सरल है, हम लोग आराम से निकाल सकते हैं। आप सबों ने कई बार पढ़ा है कि F इक्वल टू क्या होता है, तो गुरुजी एम ए होता है, यानी कि जो वस्तु का द्रव्यमान होता है और जो त्वरण होता है उसी के गुणनफल को हम लोग क्या कहते हैं, बल कहते हैं। तो भाई मेरे, आपके क्वेश्चन में जो बल लग रहा है वस्तु पर वो कितना है सर, उसका द्रव्यमान, तो सर दो केजी, तो एम के जगह आप दो रख दीजिए, गुना त्वरण कितना उत्पन्न हो रहा है, तो गुरुजी 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का। जब आप यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो नीचे क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा, और दो पाँच से कितना होता है दस, और ये पाँच पाँच कैंसिल हो जाएगा, यानी कि आपका बल कितना हो गया। आप कहेंगे कि गुरुजी जो दो केजी के वस्तु में 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न हो रहा है, उस पर कितना बल लग रहा है? एक न्यूटन का बल लग रहा है। और आपके क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि यही एक न्यूटन का बल अगर इस 10 केजी के वस्तु पर लगे तब इस 10 केजी के वस्तु का त्वरण कितना होगा? आप कहेंगे सर ये तो और आसान है, यहाँ पे हमारा F कितना हो जाएगा? तो आप सभी कहेंगे कि गुरुजी F हो जाएगा एक न्यूटन और F इक्वल टू क्या होता है? M A। लेकिन यहाँ पे हम वस्तु का द्रव्यमान कितना लेंगे? 10, और हमको निकालना क्या है? A। तो A इक्वल टू क्या हो जाएगा? एक बटा दस। और आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी ये हो जाएगा 0.1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो आप बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? आप सभी कहेंगे sir option number A is the right answer of this question. उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, क्या पूछा जा रहा है आपसे? आपसे पूछा जा रहा है कि उत्तल लेंस के एक ओर 20 सेंटीमीटर दूर पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब दूसरी ओर 30 सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है, इसकी फोकस दूरी होगी। ऑप्शन दिया हुआ है 15 सेंटीमीटर, दूसरा ऑप्शन है 20 सेंटीमीटर, तीसरा ऑप्शन है 12 सेंटीमीटर, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। बताइए नहीं बनेगा, आसानी से बन जाएगा। आपके क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है? क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि कोई उत्तल लेंस है जिसमें एक और 20 सेंटीमीटर दूर पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब दूसरी ओर 30 सेंटीमीटर की दूरी पर बन रहा है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि इस उत्तल लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी। मेरे मित्र आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी चूंकि हमारे क्वेश्चन में उत्तल लेंस की बात की जा रही है, किसकी बात की जा रही है? उत्तल लेंस की बात की जा रही है, और इसमें क्या दिया हुआ है? तो उत्तल लेंस की एक और 20 सेंटीमीटर दूर पर रखी वस्तु, यानी कि वस्तु दूरी यहाँ पे कितना है? तो आप सभी कहेंगे कि गुरुजी वस्तु दूरी को हम लोग यू से रिप्रेजेंट करते हैं और उत्तल लेंस की बात की जा रही है तो यहाँ पे वस्तु दूरी हमारा क्या हो जाएगा? माइनस बीस सेंटीमीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? माइनस बीस सेंटीमीटर हो जाएगा। और साथ ही प्रतिबिंब दूसरी ओर कितना दूरी पे बन रहा है? 30 सेंटीमीटर की दूरी पे बन रहा है। तो आपका जो भी होगा, भी से हम लोग किसको रिप्रेजेंट करते हैं? प्रतिबिंब दूरी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो भी इक्वल टू कितना हो जाएगा? आप कहेंगे 30 सेंटीमीटर। और आपसे क्वेश्चन क्या करा जा रहा है कि इस उत्तल लेंस की फोकस दूरी क्या होगी? आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी हम सबों को मालूम है किससे, लेंस फार्मूला से। क्या कि आप सभी कहते हैं कि गुरुजी वन बटा एफ इक्वल टू क्या होता है? वन बटा भी माइनस वन बटा यू होता है। मेरे मित्र अगर आप इन सारे वैल्यू को यहाँ पे पुट कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। आप कहेंगे कैसे, तो ध्यान दीजिएगा, हम लोग क्या लिखे हैं कि वन बटा एफ इक्वल टू होता है वन बटा भी माइनस वन बटा यू. तो आपका भी कितना है? तो गुरुजी तीस सेंटीमीटर, ये हो जाएगा एक बटा तीस माइनस, ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे वन बटा यू है तो आपका यू कितना है? तो गुरुजी माइनस बीस सेंटीमीटर। तो लीजिए इसको हम लोग एक बटा माइनस बीस सेंटीमीटर कर दे रहे हैं। ध्यान देंगे ये माइनस और माइनस क्या होगा, आप कहेंगे प्लस हो जाएगा, तो एक बटा तीस और प्लस एक बटा बीस हो जाएगा। मेरे मित्र जब आप तीस और बीस का एलसीएम लेंगे तो क्या कहेंगे, आप सभी कहेंगे कि गुरुजी ये साठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? साठ। और तीस दूना कितना होता है साठ, तो ये यहाँ पे दो आ जाएगा, और बीस तिया कितना होता है साठ, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा तीन। आप क्या कहेंगे कि वन बटा एफ इक्वल टू हो जाएगा तीन दो पाँच बटा साठ। मेरे मित्र जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो फाइव एफ इक्वल टू कितना हो जाएगा, आप कहेंगे साठ, और बारह पंचे कितना होता है तो सर साठ होता है, एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा बारह सेंटीमीटर हो जाएगा। तो आप बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। आप सभी कहेंगे sir option number C is the right answer of this question. मेरे मित्र हमेशा ध्यान में रखेंगे कि अगर लेंस की बात की जाएगी तब हम लोग जो लेंस फार्मूला लेते हैं उसमें हम लोग वन बटा भी माइनस वन बटा यू लिखते हैं, और अगर दर्पण सूत्र की बात करते हैं हम लोग तो उसमें हम लोग क्या लिखते हैं तो वन बटा भी प्लस वन बटा यू लिखते हैं। तो हमेशा ध्यान में रखेंगे कि लेंस सूत्र में वन बटा भी माइनस वन बटा यू होता है, जबकि दर्पण सूत्र में वन बटा भी प्लस वन बटा यू होता है। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, बड़ा ही आसान सा सवाल, ये भी आपसे पूछा जा रहा है कि एक कण 10 सेंटीमीटर की त्रिज्या के वृत्त पर अचर रैखिक वेग 5 सेंटीमीटर पर सेकेंड चक्कर से काट रहा है, तो कण का अभिकेंद्रीय त्वरण होगा। ऑप्शन दिया हुआ है शून्य, दूसरा ऑप्शन है ढाई सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तीसरा ऑप्शन है दो सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर और चौथा ऑप्शन है zero point five centimetre per second square. आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि कोई कण है जो 10 सेंटीमीटर की त्रिज्या के वृत्त पर अचर रैखिक वेग यानी कि कांस्टेंट लीनियर वेलोसिटी 5 सेंटीमीटर पर सेकेंड से चक्कर काट रहा है, तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि कण का अभिकेंद्रीय त्वरण कितना होगा। मेरे मित्र आप सभी कहेंगे कि गुरुजी अभिकेंद्रीय त्वरण का फॉर्मूला क्या होता है, तो आप सभी ध्यान में रखेंगे, और मैंने पीछे की किसी सेशन में आपको बताया भी है कि अभिकेंद्रीय त्वरण का फॉर्मूला होता है, अभिकेंद्रीय त्वरण का क्या फॉर्मूला होता है तो भी स्क्वायर बटा आर होता है, जहां पे भी क्या है तो वेग है, आर क्या है तो सर त्रिज्या है। और मेरे मित्र ध्यान दीजिएगा आपके क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि कोई कण है, मान लेते हैं कि ये आपका एक वृत्ताकार मार्ग है और इस वृत्ताकार मार्ग की त्रिज्या कितनी है, तो सर क्वेश्चन में दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर, और इस पे कोई कण है जो किस वेग से गति कर रहा है, तो गुरुजी ये 5 सेंटीमीटर पर सेकेंड के वेग से इसके चारों ओर घूम रहा है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि अभिकेंद्रीय त्वरण का मान यहाँ पे कितना होगा। आप क्या कहेंगे कि गुरुजी क्वेश्चन में वेग है वो कितना है 5 सेंटीमीटर पर सेकेंड और त्रिज्या कितना दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर। आपने बताया कि अभिकेंद्रीय त्वरण का फार्मूला होता है भी स्क्वायर बटा आर, तो हम लोग कह सकते हैं इस सूत्र के सहारे क्या कि भी स्क्वायर की जगह क्या हो जाएगा 5 का स्क्वायर और यहाँ पे क्या हो जाएगा तो सर 10, ये क्या हो जाएगा 25 बटा 10। जब आप सॉल्व करेंगे तो क्या कहेंगे कि गुरुजी जो अभिकेंद्रीय त्वरण होगा वो हो जाएगा 2.5 सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, आप सभी कहेंगे सर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
मेरे मित्र, आप सभी ध्यान में रखेंगे कि यहाँ पे यूनिट चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। क्यों नहीं पड़ी? तो आप सभी देख रहे हैं कि जो त्रिज्या है वो किसमें है, सेंटीमीटर में है, और साथ ही वेग किसमें है, सेंटीमीटर पर सेकेंड में है। तो ये आपका कौन सा यूनिट है, सीजीएस यूनिट है। कौन सा यूनिट है, सीजीएस यूनिट है। और मैंने आपको पीछे के सेशन में ये भी बताया है कि आपका सभी भौतिक राशि में से सिर्फ और सिर्फ एक ही भौतिक राशि समय आपका ऐसा है जिसका मात्रकों के हर एक पद्धति में यूनिट क्या होता है, समान होता है। और सीजीएस यूनिट में अगर हम लोग चाल के यूनिट की बात करते हैं या वेग के यूनिट की बात करते हैं तो क्या लिखते हैं, सेंटीमीटर पर सेकेंड लिखते हैं। आप में से बहुत सारे मित्र कहेंगे कि ये मात्रकों की पद्धति क्या होती है, तो भाई मेरे, आप सभी जो मात्रकों की पद्धति के लिए एमकेएस का नाम लेते हो, एफपीएस का नाम लेते हो, सीजीएस का नाम लेते हो, या फिर एसआई सिस्टम का नाम लेते हो, ये सब के सब क्या कहलाते हैं, मात्रकों की पद्धति कहलाते हैं। और एमकेएस में हम लोग क्या कहते हैं, तो गुरुजी एमकेएस में हम लोग लंबाई के लिए मीटर यूज करते हैं और मास के लिए हम लोग किलोग्राम यूज करते हैं और टाइम के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, सेकेंड का। तो यहाँ भी आप टाइम के लिए सेकेंड का यूज करते हैं। एफपीएस में तो हम लोग लंबाई के लिए फुट यूज करते हैं, द्रव्यमान के लिए पाउंड यूज करते हैं और टाइम के लिए सेकेंड। यहाँ भी आप क्या यूज कर रहे हैं समय के लिए, सेकेंड ही। और सीजीएस में लंबाई के लिए सेंटीमीटर और द्रव्यमान के लिए ग्राम और हम लोग टाइम के लिए किसका यूज करते हैं, सेकेंड का। तो यहाँ भी आप क्या यूज कर रहे हो टाइम के लिए, सेकेंड ही यूज कर रहे हो। और साथ ही जब आप एसआई सिस्टम की बात करते हैं तो क्या कहते हैं कि गुरुजी ये एमकेएस सिस्टम का ही क्या होता है, संशोधित रूप होता है। तो आप सभी इस चीज़ का भी ख्याल रखेंगे, उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, क्या पूछा जा रहा है आपसे? आपसे पूछा जा रहा है कि एक 500 किलोग्राम की कार एक 50 मीटर वाले व्यासार्ध का चक्कर 36 किलोमीटर पर आवर की गति से लेती है तो उसका अभिकेंद्रीय बल होगा। ऑप्शन दिया हुआ है 1000 न्यूटन, दूसरा ऑप्शन है 750 न्यूटन, तीसरा ऑप्शन है 250 न्यूटन और चौथा ऑप्शन है 1200 न्यूटन। क्या होगा इसका आंसर? मेरे मित्र आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि कोई कार है जिसका द्रव्यमान 500 किलोग्राम है और वो 50 मीटर वाले व्यासार्ध का चक्कर 36 किलोमीटर पर आवर की गति से लगा रहा है, तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि उसका अभिकेंद्रीय बल कितना होगा। मेरे मित्र ध्यान देंगे कि यहाँ पे जो व्यासार्ध की बात की जा रही है, यहाँ पे जो व्यासार्ध की बात की जा रही है, इसका मतलब क्या होता है? तो व्यासार्ध का मतलब होता है व्यास का आधा। और जब भी हम लोग अभिकेंद्रीय बल या फिर अपकेंद्रीय बल की बात करते हैं तो हम लोग ऑटोमेटिकली समझ जाते हैं क्या कि इसमें जो वस्तु है वो कहाँ पे गति कर रहा होता है, तो वृत्ताकार मार्ग में गति कर रहा होता है। और जब आप ये कह रहे हैं कि व्यासार्ध का मतलब होता है व्यास का आधा, तो जाहिर सी बात है कि व्यासार्ध का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, त्रिज्या हो जाएगा। यानी कि आपके क्वेश्चन में जो कहा जा रहा है कि कोई कार है जिसका द्रव्यमान 500 किलोग्राम है और ये 50 मीटर व्यासार्ध वाले यानी कि 50 मीटर त्रिज्या वाले किसी वृत्ताकार मार्ग में क्या कर रहा है, घूम रहा है, किस वेग से, तो 36 किलोमीटर पर आवर के वेग से। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि कार द्वारा जो अभिकेंद्रीय बल लगाया जा रहा होगा वो कितना होगा।
आप क्या कहेंगे कि गुरुजी जब व्यासार्ध का मतलब आप समझा रहे हैं त्रिज्या होगा, तो क्वेश्चन के अनुसार त्रिज्या कितना दिया हुआ है, 50 मीटर दिया हुआ है, और साथ ही साथ कार का वेग कितना दिया हुआ है, 36 किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है। मेरे मित्र यहाँ पे आप थोड़ा सा अपने कलम को रोकेंगे, ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे आपका त्रिज्या मीटर में है और जो मास है वो किसमें है, केजी में है, लेकिन जो वेग है आपका वो क्या है, तो सर किलोमीटर पर आवर में है। हमको क्या करना होगा, तो यहाँ पे किलोमीटर पर आवर से इसको मीटर पर सेकेंड में लाना होगा। और मेरे मित्र किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में हम लोग कैसे आते हैं, तो जो वैल्यू दिया हुआ रहता है उसको हम लोग सीधा क्या करते हैं, तो सर पाँच बटे अठारह से गुना कर देते हैं। अठारह दूना कितना हो जाएगा, छत्तीस, और पाँच दूना कितना हो जाएगा, तो सर दस मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। यानी कि अब आपका क्वेश्चन क्या है, तो अब आपका क्वेश्चन है कि जो कार है उसका द्रव्यमान 500 केजी है और वो कितना त्रिज्या पे घूम रहा है सर, तो 50 मीटर के त्रिज्या वाले वृत्ताकार मार्ग में घूम रहा है जिसकी वेग 10 मीटर पर सेकेंड है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि अभिकेंद्रीय बल क्या होगा। तो मेरे मित्र यहाँ पे आपको अभिकेंद्रीय बल का फॉर्मूला याद होना चाहिए और आप सभी ध्यान में रखेंगे कि अभिकेंद्रीय बल का फॉर्मूला क्या होता है। तो अभिकेंद्रीय बल का फॉर्मूला होता है एम वी स्क्वायर बटा आर. क्या होता है फार्मूला, एम वी स्क्वायर बटा आर. मेरे मित्र ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे एम क्या है, तो एम जो है वो द्रव्यमान है। किसका द्रव्यमान होगा, तो सर जो वस्तु वृत्ताकार मार्ग पे घूमेगा उसका। यहाँ पे कौन घूम रहा है, कार घूम रहा है, तो कार का द्रव्यमान कितना होगा, 500 केजी। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे we square बटा आर क्या है, तो आप सभी कहेंगे अब ये ना बताएं, यह ना अभिकेंद्रीय त्वरण है। क्या है ये, अभिकेंद्रीय त्वरण है। और आप सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी वस्तु के द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल को हम लोग क्या कहते हैं, बल कहते हैं। यहाँ पे वस्तु का द्रव्यमान और अभिकेंद्रीय त्वरण के गुणनफल को आप क्या कहेंगे, अभिकेंद्रीय बल कहेंगे। क्या कहेंगे, अभिकेंद्रीय बल कहेंगे। अब आप कहेंगे कि सर अब तो ये क्वेश्चन बन जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा सर। एम के जगह हम लोग क्या रखेंगे, 500 रखेंगे, और साथ ही we square के जगह क्या रखेंगे, तो सर 10 का स्क्वायर कर देंगे, तो 100 करके यहाँ पे हम लोग पहले ही लिख दे रहे हैं। और त्रिज्या कितना है, तो गुरुजी 50 मीटर, तो बटा 50 हो जाएगा। ये जीरो इस जीरो के साथ कैंसिल हो जाएगा, और आप क्या कहेंगे कि गुरुजी पाँच दूना दस भी हो जाएगा और 500 दूना कितना हो जाएगा, 1000। यानी कि जो कार का अभिकेंद्रीय बल होगा वो कितना होगा, 1000 न्यूटन होगा। और आपके इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन क्या होगा, आप सभी कहेंगे sir option number A is the right answer of this question. उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, क्या पूछा जा रहा है आपसे? आपसे पूछा जा रहा है कि 5 किलोग्राम वजन का एक लकड़ी का टुकड़ा जल के भीतर उसके आयतन का 60% भाग डुबोकर तैरता है तो लकड़ी का विशिष्ट गुरुत्व है। ऑप्शन दिया हुआ है 0.83, दूसरा ऑप्शन है 0.60, तीसरा ऑप्शन है 0.40 और चौथा ऑप्शन है 0.30। क्या होगा इसका आंसर? आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि कोई 5 केजी का लकड़ी का एक टुकड़ा है जो जल में तैर रहा है और जब वो जल में तैर रहा है तो उसका जो आयतन का 60 परसेंट भाग है वो क्या है, डूबा हुआ है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि इस लकड़ी के टुकड़े का विशिष्ट गुरुत्व क्या होगा। आप कहेंगे सर गुरुत्व तो हम लोग पढ़े हैं, लेकिन ये विशिष्ट गुरुत्व क्या होता है? तो मेरे मित्र बड़ा ही सरल सा चीज़ होता है और आप सभी ध्यान में रखेंगे कि जब हम लोग विशिष्ट गुरुत्व की बात करते हैं तो इसी को क्या कहते हैं, स्पेसिफिक ग्रेविटी कहते हैं। और ये हम लोग कब निकालते हैं? तो जब कोई वस्तु जल में तैर रहा होता है, जब कोई वस्तु जल में तैर रहा होता है, जल में तैर रहा होता है, तब हम लोग किसकी बात करते हैं? तो गुरुजी विशिष्ट गुरुत्व की बात करते हैं। आपके क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि कोई पाँच केजी का लकड़ी का टुकड़ा है, मान लीजिए सर ये आपका एक कोई कंटेनर है और इसमें कोई लकड़ी का टुकड़ा है जिसका द्रव्यमान कितना है, पाँच केजी है। और क्या कहा जा रहा है कि इस पाँच केजी लकड़ी का जो टुकड़ा है इसका 60 परसेंट भाग क्या है सर, जल में डूबा हुआ है। इसका 60 परसेंट भाग क्या है, जल में डूबा हुआ है। तो इस लकड़ी के टुकड़े का विशिष्ट गुरुत्व कितना होगा? मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि विशिष्ट गुरुत्व किसके बराबर होता है, तो डूबा हुआ आयतन, विशिष्ट गुरुत्व डूबा हुआ आयतन और साथ ही साथ वस्तु के, वस्तु के संपूर्ण आयतन का अनुपात होता है। जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि विशिष्ट गुरुत्व क्या होता है तो आप क्या कहेंगे कि विशिष्ट गुरुत्व जो है वो वस्तु का डूबा हुआ आयतन और वस्तु के संपूर्ण आयतन का अनुपात होता है, या फिर डूबा हुआ आयतन और वस्तु के संपूर्ण आयतन का जो अनुपात होता है वही क्या कहलाता है, विशिष्ट गुरुत्व कहलाता है। मेरे मित्र यहाँ पे हम लोग क्या मान लेते हैं, ये जो आपका पाँच केजी का लकड़ी का टुकड़ा है इसका आयतन कितना है, तो सर इसका जो आयतन है वो हम लोग मान लेते हैं सौ है। क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि जो आपका ये लकड़ी का टुकड़ा है इसके आयतन का 60 परसेंट भाग जो है वो पानी में डूबा हुआ है। मेरे मित्र डूबा हुआ इसका आयतन कितना होगा, डूबा हुआ आयतन कितना होगा? तो आप कहेंगे कि गुरुजी जब आप ये मान लिए हैं कि इस पाँच केजी के लकड़ी का पूरा आयतन सौ है तो जाहिर सी बात है कि डूबा हुआ आयतन कितना होगा, साठ होगा। और आपसे क्या पूछा जा रहा है, विशिष्ट गुरुत्व क्या होगा? आपने क्या बोला कि डूबा हुआ आयतन बटा वस्तु का संपूर्ण आयतन, तो डूबा हुआ आयतन कितना है साठ, संपूर्ण आयतन आपने कितना माना एक सौ। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो क्या कहेंगे कि छः बटा दस हो जाएगा और ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स, या हम लोग इसको क्या कह सकते हैं जीरो पॉइंट सिक्स जीरो कह सकते हैं। तो आप बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी कहेंगे सर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो जब भी आपसे क्वेश्चन में विशिष्ट गुरुत्व की बात की जाए और आपके क्वेश्चन में वस्तु के डूबे होने का आयतन दिया हुआ रहे तो आप विशिष्ट गुरुत्व इस फॉर्मूला से आसानी से निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या पूछा जा रहा है आपसे?
आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से 20 न्यूट्रॉन व 18 इलेक्ट्रॉन वाला कण कौन सा है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है क्लोरीन सत्रह सैंतीस, दूसरा ऑप्शन है आर्गन अठारह अड़तीस, तीसरा ऑप्शन है पोटेशियम उन्नीस उनचालीस और चौथा ऑप्शन है सल्फर सोलह छत्तीस। बताइए क्या होगा इसका आंसर। आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि आपके इस चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा कण है जिसमें 20 न्यूट्रॉन है और साथ ही 18 इलेक्ट्रॉन है। मेरे मित्र आप सभी क्या कहेंगे? आप सभी कहेंगे कि गुरुजी आपने इस क्वेश्चन का कंसेप्ट कल के सेशन में भी बताया है और अगर हम लोग कल के कंसेप्ट से यहाँ पे इसको अप्लाई करना चाहें तो क्या कहेंगे कि हमारे जिस कण की बात की जा रही है उसमें टोटल नंबर ऑफ न्यूट्रॉन 20 है और टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, 18 है। और आपने किसी सेशन में ये भी बताया है कि किसी भी तत्व का जो परमाणु संख्या होता है उसको हम लोग जेड से रिप्रेजेंट करते हैं और जेड जो है वो प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है और प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होता है। तो अगर हम लोगों को किसी भी तत्व का इलेक्ट्रॉन की संख्या मालूम है तो हम ये कह सकते हैं कि उसका प्रोटॉन की संख्या क्या होगा। बिल्कुल सर, आपके क्वेश्चन में 18 इलेक्ट्रॉन का जिक्र किया गया है तो आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी इसमें प्रोटॉन भी कितना होगा, 18 ही होगा। प्रोटॉन भी कितना होगा, 18 ही होगा। तो एक बात तो आपका फिक्स है कि जिस तत्व की चर्चा आपके क्वेश्चन में करी जा रही है या जिस कण की चर्चा आपके क्वेश्चन में करी जा रही है उस कण का जो एटॉमिक नंबर होगा वो कितना होगा, 18 होगा। अब बात किसकी रह जाती है, एटॉमिक मास की। तो मैंने आपको कल के सेशन में भी बताया है कि एटॉमिक मास को ए से रिप्रेजेंट करते हैं और A equal to proton plus neutron होता है। प्रोटॉन आप कह रहे हैं 18 है और क्वेश्चन में न्यूट्रॉन कह रहा है 20, तो आप क्या कहेंगे कि गुरुजी जिस कण की चर्चा की जा रही है उसका द्रव्यमान कितना होगा, तो उसका द्रव्यमान 38 होगा। और आपके ऑप्शन नंबर बी में क्या लिखा हुआ है, तो आर्गन 18 38 लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, आर्गन 18 38 लिखा हुआ है। तो अब आप ही बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। आप सभी कहेंगे कि गुरुजी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, बड़ा ही हलवा सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि विभवांतर 40 वोल्ट है, 0.5 कूलम के आवेश को प्रेषित करने के लिए किया गया कार्य ज्ञात करें। ऑप्शन दिया हुआ है 20 जूल, दूसरा ऑप्शन है 20 ओम, तीसरा ऑप्शन है 10 एम्पियर और आपका चौथा ऑप्शन है 20 ओम मीटर। क्या होगा इसका आंसर? आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि विभवांतर अगर 40 वोल्ट हो और साथ ही साथ आवेश 0.5 कूलम हो तो यहाँ पे किया गया कार्य कितना होगा, ये चीज आपको बताना है। मेरे मित्र आप सभी क्या कहते हैं, आप सभी कहते हैं कि गुरुजी जब हम लोग विद्युत विभव की बात करते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की बात करते हैं, तो हम सभी कहते हैं कि अनंत से किसी चार्ज को या अनंत से प्रति एकांक आवेश को विद्युत क्षेत्र के अंतर्गत लाने में जितना कार्य किया जाता है वही क्या कहलाता है, विद्युत विभव कहलाता है। और विद्युत विभव के लिए हम लोग फार्मूला क्या लिखते हैं, तो V equals to W बटा Q लिखते हैं। यहाँ पे W क्या है, तो गुरुजी ये कार्य है, और ये Q क्या है, तो आप कहते हैं आवेश है। तो जब आप ये कहते हैं कि विद्युत विभव इक्वल टू डब्ल्यू बटा क्यू होता है, तो क्या आप यहाँ से W नहीं निकाल सकते हैं? आसानी से निकाल सकते हैं। W इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, वी क्यू हो जाएगा। और आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी क्वेश्चन में विभवांतर भी दिया गया है और आवेश भी दिया गया है। विभवांतर कितना है, 40 वोल्ट, आवेश कितना है, 0.5। पॉइंट हटाएंगे तो नीचे 10 आ जाएगा, 10 चौका 40 और 5 चौका कितना हो जाएगा, तो गुरुजी 20 जूल हो जाएगा। और हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, आप सभी कहेंगे सर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बहुत सारे मित्र इस फॉर्मूला को नहीं समझ पा रहे होंगे, मेरे मित्र कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा देर के लिए आप एज्यूम कर लीजिए कि ये आपका कोई Q प्लस चार्ज है जो यहाँ पे किसी बिंदु पे रखा हुआ है। तो आप क्या कहेंगे कि गुरुजी ये Q प्लस जब चार्ज है तो ये अपने आसपास क्या करेगा, विद्युत क्षेत्र क्रिएट कर लेगा। और मान लेते हैं कि ये Q प्लस चार्ज का बिंदु है और यहाँ से इस दूरी पर या इस बिंदु पर आपका कोई अलग Q प्लस चार्ज है और ये क्या है इसके लिए, तो अनंत दूरी है। मेरे मित्र ध्यान देंगे, मैंने आपको क्या बताया कि प्रति एकांक आवेश को अनंत से आवेशित क्षेत्र के अंतर्गत लाने में जितना कार्य करना पड़ता है वही विद्युत विभव कहलाता है। मेरे मित्र ये जो आपका Q प्लस चार्ज है अनंत पे, जब आप इसको उठा करके कहाँ लाएंगे, तो सर इस विद्युत क्षेत्र के अंतर्गत लाएंगे, तो सर ये जो आपका Q प्लस चार्ज है वो क्या करेगा, तो इस Q प्लस चार्ज पे रिपल्सन फोर्स लगाएगा। लेकिन फिर भी आपको यहां तक आना है तो आप क्या करेंगे कि इसके रिपल्सन फोर्स के विपरीत कार्य करेंगे। क्या करेंगे, रिपल्सन फोर्स यानी कि विकर्षण बल के विपरीत आप कार्य करेंगे। और जैसे ही आप कार्य करके यहां पे पहुंचेंगे तो यहां पे विद्युत विभव कितना होगा, तो सर W बटा Q के बराबर होगा। और इसीलिए हम लोग क्या कहते हैं कि प्रति एकांक आवेश को अनंत से किसी आवेशित क्षेत्र के अंतर्गत लाने में जितना कार्य करना पड़ता है वही क्या कहलाता है, विद्युत विभव कहलाता है। तो अगर आपको ये वाला फॉर्मूला मालूम है तो कार्य आप आसानी से निकाल सकते हैं। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, बड़ा ही आसान सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि अमोनिया में N2 और H2 के द्रव्यमान हमेशा डैश अनुपात में होते हैं। ऑप्शन दिया हुआ है थ्री इज टू फोर्टीन, दूसरा ऑप्शन है एट इज टू थ्री, तीसरा ऑप्शन है फोर्टीन इज टू थ्री और चौथा ऑप्शन है थ्री इज टू एट। क्या होगा इसका आंसर? क्वेश्चन बहुत ही सरल है, लेकिन फिर भी बहुत सारे मित्र यहाँ पे आकर के फंस जाते हैं। बहुत सारे मित्र क्या दिमाग लगा लेते हैं कि हमसे पूछा जा रहा है कि NH3 में N2 और H2 का जो द्रव्यमान के हिसाब से अनुपात है वो कितना होता है। तो मेरे मित्र क्या कर देते हैं आप लोग कि जो नाइट्रोजन है इसका आप लोग द्रव्यमान 28 ले लेते हैं, क्योंकि आप सबों ने रट रखा है कि नाइट्रोजन के एक परमाणु का द्रव्यमान 14 होता है, दो गो है तो 14 दूना 28 हो जाएगा। और यहाँ पे आपका हाइड्रोजन 2 है तो आप कहते हैं सर 2 और 28 और 2 के बीच में आप क्या करते हैं अनुपात निकाल लेते हैं और आपका आंसर क्या होता है पूरी तरह से गलत हो जाता है। मेरे मित्र ध्यान देंगे कि यहाँ पे जो आपका अमोनिया का फॉर्मेशन होता है वो किससे होता है, तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से होता है। और जब आप N2 और H2 का रिएक्शन करवाते हैं तब आपका क्या बनता है, NH3 बनता है, यानी कि अमोनिया बनता है। और यहाँ पे जो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अमोनिया में N2 और H2 का अनुपात क्या होगा, यहाँ पे आप ये समझेंगे कि क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है कि ये जो हमारा अमोनिया यौगिक है इसमें नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का भार के विचार से क्या अनुपात है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या है, NH3 है। तो आप सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी हम सबों ने अभी जस्ट डिस्कस भी किया है कि नाइट्रोजन के एक परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है, 14 होता है, और हाइड्रोजन के एक परमाणु का द्रव्यमान एक होता है, और यहाँ पे कितना है 3, तो कितना हो जाएगा 3। तो आप सभी ध्यान देंगे, यहाँ पे नाइट्रोजन का जो हम लोग परमाणु द्रव्यमान लिखेंगे कितना, 14 लिखेंगे, और हाइड्रोजन के लिए कितना लिखेंगे, 3 लिखेंगे। और आप सभी क्या कहेंगे कि अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का जो अनुपात होगा वो कितना होगा, भार के विचार से फोर्टीन इज टू थ्री होगा। कितना होगा, फोर्टीन इज टू थ्री होगा। और आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, आप सभी कहेंगे कि सर ऑप्शन नंबर सी हो जाए। साथ ही आप सभी ध्यान में ये भी रखिएगा कि जब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन आपका रिएक्ट करता है तो क्या बनाता है, एन एच थ्री बनाता है। और ये जो है ये आपका किस प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण होता है, तो रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन का उदाहरण होता है। यानी कि आप NH3 से फिर से क्या कर सकते हैं, तो NH3 से फिर से नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को प्राप्त कर सकते हैं। तो आप ये चीज भी ध्यान में रखेंगे कि जब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन एक दूसरे के साथ अभिक्रिया करता है तब ये अमोनिया बनाता है। और ये जो अभिक्रिया होता है ये किस प्रकार का अभिक्रिया होता है, तो सर ये रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन होता है, यानी कि अमोनिया से नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को फिर से प्राप्त किया जा सकता है। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, क्या पूछा जा रहा है आपसे? आपसे पूछा जा रहा है कि जब लेड ऑक्साइड और HCl एक दूसरे के साथ अभिक्रिया करता है तब ये लेड क्लोराइड और साथ ही साथ वाटर बनाता है। कहा जा रहा है कि समीकरण पर ध्यान दें, उक्त समीकरण के संतुलन हेतु HCl के डैश मोल की आवश्यकता होती है। ऑप्शन दिया हुआ है 2, दूसरा ऑप्शन है 4, तीसरा ऑप्शन है 1, चौथा ऑप्शन है 3। क्या होगा इसका आंसर? बहुत सारे मित्र कहेंगे कि सर हमको कैसे पता चलेगा कि इसमें कितना मोल्स की आवश्यकता है? मेरे मित्र आसानी से पता चल जाएगा। जो यहाँ पे आपका केमिकल रिएक्शन दिया गया है उसको अगर आप क्या करेंगे, संतुलित कर लेंगे, तो आपको ये पता चल जाएगा कि इस रिएक्शन में कौन से पदार्थ कितने मोल के रूप में उपस्थित है। आप कहेंगे कैसे, तो ध्यान दीजिएगा कि आपका रिएक्शन है कि लेड ऑक्साइड यानी कि PbO जब अभिक्रिया करता है HCl हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ तब क्या बना लेता है, तो PbCl2 यानी कि लेड क्लोराइड बना लेता है और साथ ही साथ क्या रिलीज करता है, H2O रिलीज करता है। जरा सा गौर से देखिए आप इस रिएक्शन पे, आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी यहाँ पे लेड यानी कि प्लम्बम यानी कि सीसा के एक परमाणु है और यहाँ भी सीसा के एक परमाणु है।
और साथ ही यहाँ पे ऑक्सीजन के एक परमाणु है और यहाँ पे ऑक्सीजन के एक परमाणु है, और साथ ही यहाँ पे हाइड्रोजन के एक परमाणु है, जबकि यहाँ पे हाइड्रोजन के कितने हैं, दो परमाणु हैं। तो सर क्या होगा? तो सर यहीं पे अनबैलेंस का हमको कहीं ना कहीं आशंका लग रहा है। आगे बढ़िए सर, यहाँ पे आप क्लोरीन देख रहे हैं, एक है, लेकिन यहाँ पे क्लोरीन कितना है, तो सर दो है। मतलब क्या, ये आपका जो ये समीकरण है वो क्या है, असंतुलित है, और जब आप इसको संतुलित करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा, संतुलित करने के लिए हम लोग इस समीकरण को फिर से एक बार लिख लेते हैं। P B O plus H C L जब रिएक्ट करता है तो P B C L two plus H two O बनाता है। मेरे मित्र, जब भी हम लोग किसी भी रासायनिक समीकरण को संतुलित करते हैं तो पहले हम लोग क्या देखते हैं, पहले ये देखते हैं कि जो समीकरण है उसमें जटिल कंपाउंड कौन सा है, जटिल यौगिक कौन सा है, या फिर हम लोग ये देखते हैं कि बड़ा यौगिक कौन सा है। आप क्या कहेंगे कि गुरुजी बड़ा यौगिक ये नजर आ रहा है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे पीबी कितना है, एक, Cl2 कितना है तो सर दो है। इधर पीबी आपका एक, लेकिन Cl कितना है सर, तो सर एक ही है। तो क्या करना होगा, क्लोरीन को बैलेंस करना होगा। क्या करेंगे तो sir hit and trial method के अनुरूप यहाँ पे हम लोग दो लगा देंगे, तो हमारा क्लोरीन कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, और साथ ही हाइड्रोजन कितना हो जाएगा, तो सर हाइड्रोजन भी दो हो जाएगा। मेरे मित्र ध्यान देंगे, अगर आप इस रिएक्शन को अब देखेंगे तो आपको क्या मालूम पड़ेगा कि ये संतुलित हो चुका है। कैसे, तो यहाँ भी आपका Pb एक, यहाँ भी Pb एक, यहाँ पे ऑक्सीजन एक, यहाँ पे भी ऑक्सीजन एक, यहाँ पे आपका दो हाइड्रोजन, यहाँ भी दो हाइड्रोजन, यहाँ पे आपका दो क्लोरीन और यहाँ भी आपका दो क्लोरीन। आप क्या देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि जब लेड ऑक्साइड HCl के साथ अभिक्रिया कर रहा है तब इसको लेड क्लोराइड और वाटर बनाने में कितने मोल HCl की जरूरत हो रही है। तो आप कहेंगे सर बैलेंस करके तो आप यहाँ पे टू लगाए हैं, यानी कि इसमें दो मोल HCl की जरूरत पड़ रही है। तो आप बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। आप सभी कहेंगे sir option number A is the right answer of this question. मेरे मित्र, जब भी आपको इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाए, कोई केमिकल इक्वेशन दिया हुआ रहे और आपसे पूछा जाए कि कोई पदार्थ की कितनी मोल की आवश्यकता है, आप झट से क्या करेंगे, उस समीकरण को चेक कर लेंगे कि संतुलित है या फिर असंतुलित है। अगर असंतुलित होगा तो उसको आप संतुलित कर देंगे, और अगर संतुलित होगा तो फिर आप वहां पे चेक कर लेंगे कि उसका कोफिशिएंट क्या है जिस पदार्थ की बात की जा रही है। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, बड़ा ही हलवा सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि एन कोष में अधिकतम डैश इलेक्ट्रॉन होंगे। आपका ऑप्शन दिया हुआ है बत्तीस, दूसरा ऑप्शन है दो, तीसरा ऑप्शन है आठ, चौथा ऑप्शन है सोलह। बताइए नहीं बनेगा, आसानी से बन जाएगा। आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि एन सेल में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी। आप सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी किसी परमाणु के किसी एक कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या टू एन स्क्वायर होती है, जहां पे एन क्या है, तो गुरुजी एन इक्वल टू कक्षा संख्या है। एन इक्वल टू क्या है, कक्षा संख्या है। और आपसे क्वेश्चन क्या करा जा रहा है कि एन सेल में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी। तो आप कहेंगे सर हमको ये कैसे पता चलेगा कि एन सेल जो है ये कैमा कक्षा है? तो मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि किसी भी परमाणु का पहला कक्षा को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं? के से। और इसके बाद दूसरा कक्षा एल, तीसरा कक्षा एम, और चौथा कक्षा आपका क्या होता है? एन, पांचवा कक्षा ओ, छठा कक्षा, तो सर इसी तरह से आगे बढ़ते चला जाएगा। तो आप बताइए कि आपका जो एन सेल है ये कैमा कक्षा है? आप कहेंगे सर एक दो तीन चार, ये क्या है? चौथा कक्षा है। और यहाँ पे आपका फॉर्मूला क्या है? टू एन स्क्वायर, जहां पे एन क्या है? कक्षा संख्या, और ये जो आपका एन है वो क्या है? चौथा कक्षा है। तो आप कहेंगे टू इंटू फोर का स्क्वायर करेंगे तो चार चौका सोलह दूना बत्तीस हो जाएगा, यानी कि एन सेल में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो जाएगी? आप कहेंगे बत्तीस होगी। तो आप बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? आप सभी कहेंगे कि गुरुजी option number A is the right answer of this question. उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, बड़ा ही हलवा सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। ऑप्शन दिया हुआ है दो आठ तीन, दूसरा ऑप्शन है दो आठ छः, तीसरा ऑप्शन है दो आठ चार और चौथा ऑप्शन है दो आठ पाँच। बताइए नहीं बनेगा। इस क्वेश्चन का कंसेप्ट मैंने कल के वीडियो सेशन में भी बताया है और इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा आप सभी नीचे कमेंट करके जरूर बताएंगे, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। बहरहाल चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्या पूछा जा रहा है आपसे? आपसे पूछा जा रहा है कि नाइट्रोजन के परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉन की संख्या है। ऑप्शन दिया हुआ है पाँच, दूसरा ऑप्शन है चौदह, तीसरा ऑप्शन है सात, चौथा ऑप्शन है ग्यारह। बताइए नहीं बनेगा, आसानी से बन जाएगा। आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि नाइट्रोजन में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी, नाइट्रोजन में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी। आप सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी नाइट्रोजन का परमाणु संख्या सात होता है और परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? चौदह होता है। और मेरे मित्र जब आप ये कह रहे हो कि नाइट्रोजन की परमाणु संख्या सात होती है तो इसका मतलब क्या हुआ कि नाइट्रोजन में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी? सात ही होगी। प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी? तो आप कहेंगे सात ही होगी। और आप सभी क्या कहते हैं? आप सभी कहते हैं कि गुरुजी किसी भी तत्व का जो परमाणु द्रव्यमान होता है उसको हम लोग ए से रिप्रेजेंट करते हैं और हम लोग परमाणु द्रव्यमान इक्वल टू सूत्र क्या पढ़ते हैं? तो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन के योग को क्या कहा जाता है? परमाणु द्रव्यमान कहा जाता है। तो ए इक्वल टू हम लोग क्या लिख सकते हैं? P प्लस एन लिख सकते हैं। नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान कितना है? चौदह है। प्रोटॉन कितना है? आप कहेंगे सर सात। क्या निकालना है? न्यूट्रॉन की संख्या। एन इक्वल टू क्या हो जाएगा? फोर्टीन माइनस सात, यानी कि न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी? तो सर सात होगी। तो आप बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन क्या होगा? आप सभी कहेंगे कि sir option number C is the right answer of this question.
मेरे मित्र, उम्मीद करते हैं यहाँ तक के जितने भी क्वेश्चन थे उसको आप आसानी से समझ पाए होंगे। अब इस टाइप का प्रश्न अगर आपको दोबारा दे दिया जाए, मेरे ख्याल से आप उसको आसानी से सॉल्व कर लेंगे। साथ ही उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि इस तरह के एग्जाम रेलेवेंट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसको सबसे पहले देख पाओ। मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice day.